किसान साथियों नमश्कार मैं हूँ आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहें अपना मनपसंद यूटूब चैनल लाइगरी कल्चर एक्सपैल्ट आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर क्या हूँ गेहूं की खेती से जुड़ी कुछ महतोपुन जानकारी पिछले दो-तिन दिनों से बहुत सारे किसान भायों की सवाल आ रहे थे किसार गेहूं की फसल में पीलापन आ गया है तो क्या कुछ डाले जिससे रोग दूर हो सके तो आज की इस वीडियो में अपने बात करेंगे ऐसा किन कारणों से होता है और इसके उपचार के लिए क्या कुछ करना चाहिए शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को पूरा देखेगा तब ही आप इसका फायदा उठा पाएंगे किसान साथ्यों गेहूं में पीलापन आने के दो ही मुख्या कारण होते हैं इसमें सबसे पहला होता है न्यूट्रियन डेफिशेंसी यानि पोसक ततों की कमी से भी ऐसा हो सकता है जो अपना निमेटोर से परभावित अगर खेत है तो उसमें भी आप देख सकते हैं कि पीलापन आ जाएगा दोनों ही सवस्त पोदा भी मेरे हाथ में है और निमेटोर से गरशीत पोदे भी हैं क्या कुछ अंतर है आपको सपष्ट पता लग जाएगा यह जो आप पोदे देख रहे हैं इनमेटोर की समस्या है पहचान क्या कुछ है जब आपके खेत में गेहूं में चक्ते से पीलापन के नजर आएं तो आप कोई भी एक पीले पोदे को उखाडेंगे उखारने के बाद अगर उसकी जड़ों में ऐसे गांठे बनी हुई नजर आई जैसे आप देख सकते हैं इसमें गांठ बनी गई हैं और पोदे की जड़ें काली पड़ जाए उसको अगर चीरा लगाते हैं तो आपको मानना है कि यह निमेटोर से परभावित है इसका उप में बहुत सी नकली कारवफिरान यानि की रंगीन पैक्टों के अंदर राख बरी हुई मिलती है तो आपको अच्छी कंपनी का कारवफिरान लेना है और उसका यूरिया में मिट्टी में मिलाकर शिटकाओ करना है इसके लाओ दूसरा में आपको सवस्त पोदा दिखाना च यानि छे टिलर इसमें निकल चुके हैं जबकि जो अदर जो पोदा है रंगी निमेटोट से परभावित है उसमें अभी तक जो सिंगल यानि जब गहूं जर्मीनिशन करती है उगाओ लेती है तो जो एक पत्ती बार आती है वह एक तना अभी तक है कोई फुटाओ नहीं ह तो सबस्त दोर पे आप देख सकते हैं अगर निमेटोट से परभावित पोदा है तो आपको उसकी पहचान करने के लिए कोई भी रोगी पोदे को उखाड़ कर देखें जड़ों में गाठ बनी होई मिलेगी या फिर उसकी जड़े काली हो जाएगी जिससे सड़नूत बनो जाती है स्वस्त पोदे की जड़ों में फुटान भी आपको अच्छे देखने को मिलेंगे गहराई में भी जाएगी और पोदा टिल्रिंग भी अच्छी करेगा अगर एक दूसरा कान जैसे मैंने आपको बताए था जो नूट्रियन डेफिशेंसी है अगर पोदों में पो की फसल में पीलापन बगएरा कोई भी अगर समस्या है तो वह दूर हो जाएगी